Hello फ्रेंड्स, मैं हूं अजीज, आप देख रहे हैं movies talk चैनल, जिस पर आज मैं REVIEW करने वाला हूं Netflix पर रिलीज हुई स्पेनिश सीरीज Bandidos को, जिसे अभी ही वार्न कर दूं कि आप अपनी फैमिली के साथ नहीं देख सकते। बाकी टोटल सात एपिसोड्स है, 40 से 45 मिनट से ज़्यादा बड़े नहीं है। और देखा जाए तो Netflix वालों ने भी इसका प्रचार उतनी भी जोरों शोरों से नहीं किया है, लेकिन हिंदी में डब कर Netflix वालों ने ये बात पहले ही क्लियर कर दी थी, जो कि आपको ट्रेलर देख करके भी समझ आता है कि उनकी टारगेटेड ऑडियंस कौन है। जिन सब पर आगे तो बात करेंगे ही, लेकिन सबसे पहले कहानी की बात करें तो मिगेल शायद यही नाम है लीड कैरेक्टर का, जिसने एक टीम बनाई है ताकि वो लोग मिलकर के एक ऐसे खजाने को ढूंढ पाए जिसमें हाँ घिसी पिटी कहानियों की तरह बाकी दूसरे लोग भी पड़े हुए हैं, लेकिन कौन बाजी मारेगा कौन नहीं उसका पता तो आपको सीरीज देख करके चलेगा, जिस पर अब आपको अपना समय देना चाहिए या नहीं। उन सारी डिटेल्स के लिए आप इस छोटी सी वीडियो को देख लो, बहुत ही आसानी से आपको उनका जवाब मिल जाएगा। लेकिन उसके पहले एक छोटी सी डिमांड रहेगी, जो कि है इस चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करने की। सो फ्रेंड्स, तो ऑनेस्टली कहूँ तो इस सीरीज़ को देखने में मैं ज़रा सा भी इंटरेस्टेड नहीं था, क्योंकि ट्रेलर की प्रेजेंटेशन और स्पेनिश कंटेंट मुझे उतने भी ज़्यादा अपीलिंग नहीं लगते हैं कि उन पर मैं अपना समय दूँ। लेकिन काम के चलते ऐसे कंटेंट को भी झेलना पड़ता है, जिसे देखने के बाद मैं थोड़ा सरप्राइज था इसी बात को लेकर के कि Netflix वालों ने इसे हिंदी में डब करके बहुत अच्छा किया। क्यों तो अब उन सवालों के जवाब पर बढ़े तो ये शो सिर्फ और सिर्फ मास यानी कि जनरल ऑडियंस को बहुत ही अच्छी तरीके से टारगेट करते हुए उन्हें एक ठीक ठाक सा टाइम पास सा शो दे देता है, जिसे वो लोग नो डाउट देख करके काफी ज्यादा खुश भी हो गए कि उन्होंने Netflix पर जो अपने पैसे लगाए हैं वो डेफिनेटली ऐसे ही शोज को देख करके वसूल होता है। यानी कहानी के नाम पर ये शो, जैसे कि मैंने आपको बताया, आपको कुछ भी नई चीजें प्रेजेंट नहीं करता, और अगर आप प्रो ऑडियंस हो तो आपको इस शो में कमी नहीं बल्कि कमी का भंडारा देखने के लिए मिलेगा, खास करके उन लेवल्स पर कि अगेन इस शो की जो रिसर्च है वो इतनी ज्यादा पुअर है, या फिर कहूँ ऐसी अडेप्टेशन है कि आपको उसमें कई सारे ट्रेजर हंटिंग फिल्म और सीरीज की याद आने लगेगी, जिसमें मेरी पर्सनल फेवरेट तो National Treasure है, लेकिन डिज्नी वालों ने बर्बाद करके मेरे दिल को अंदर से तोड़ा था। पर Netflix की बात की जाए तो वो लोग काफी चिल रहते हुए इस तरीके की सीरीज को टाइम पास के लिए ही बनाते हैं, तो उसी टाइम पास के हिसाब से अगेन जनरल ऑडियंस इन सभी शो को हजम करती है। लेकिन अगर प्रो ऑडियंस पर, जो मैं बार बार कह रहा हूँ, वो लोग अगर इसके ट्रेलर को देख करके जरा सा भी इंप्रेस हुए, हालांकि नहीं होना चाहिए, लेकिन फिर भी वो लोग इसे चेकआउट करना चाहते हैं, तो उनके लिए सख्त वार्निंग है कि स्किप कर दो, ज्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि बाद में देख करके ये मत कहना कि आपने अपने समय को बर्बाद किया है मेरी तरह। जिसके बाद इसके प्रोडक्शन की क्वालिटी पर बात की जाए तो Netflix वाले हैं तो उन्होंने प्रोडक्शन दिया है, लेकिन आप समझ सकते हो कि ये शो कहाँ पर ज़्यादा लैक होगा, खास करके वीएफएक्स इन सारी चीज़ों में। बाकी केमिस्ट्री, एक्टर्स की परफॉर्मेंस वो इतनी ज़्यादा एवरेज सी है जिन पर आप बैठ करके घंटों बात भी नहीं कर सकते, और ना ही इस पूरी सीरीज के बारे में, जिसे मैं जल्द से जल्द निपटा करके इस वीडियो को यहीं पर रैप अप करूंगा। लेकिन अगर रेटिंग के सेक्शन पर भी बढ़े तो मुझे लगता है कि उसमें ज़्यादा डिटेल में जाने की जरूरत है। सच कह रहा हूँ, ज़्यादा डिटेल में बैठ करके एक एक पॉइंट्स पर इसे रेट करना भी बेवकूफ़ी होगी, इसलिए सीधे पॉइंट की रेटिंग की बात की जाए तो जनरल ऑडियंस बी प्लस की कैटेगरी बिल्कुल खुश।
जिसके बाद क्रिटिक्स की बात की जाए तो नो डाउट क्रिटिक्स इसे सी की कैटेगरी में रखेंगे, तो उन्हीं पर मैं भी अपना दाव खेलते हुए इस सीरीज को सी की कैटेगरी में रखूंगा और यही कहूंगा कि बहुत नहीं बल्कि काफी खाली समय में अगर आपके पास करने के लिए कुछ भी नहीं है और अगर आप ट्रेजर हंटिंग वाले कंटेंट के बहुत ही बड़े फैन हो तो आप इसे उस हिसाब से चेकआउट कर सकते हो। लेकिन उम्मीद काफी ज्यादा पुअर रखोगे तो आपके लिए बेटर होगा, वरना डिसअपॉइंटमेंट इस सीरीज को देखने के बाद आपका वेट कर रही है, जिस पर मैंने अपना ओपिनियन आपको बहुत ही ऑनेस्टी के साथ दिया है। बाकी बनती है आपकी राय कमेंट सेक्शन। मैं हूं Aziz, movies talk channel like share subscribe भूलना मत। मिलूंगा जल्दी दूसरी किसी वीडियो में, टिल then bye.
You're still here. It's over. Go home.